काश बीस की उम्र से पहले ये पता होता। आप में से काफी लोग भी अपनी ट्वेंटीज में होंगे और शायद कुछ लोग थोड़े सालों बाद अपने ट्वेंटीज में पहुंच जाएं। तो आप सभी लोगों को मैं ये बताना चाहता हूं कि ये बीस से तीस साल की उम्र ही डिसाइड करती है कि आपकी आने वाली जिंदगी कैसी होगी। इस उम्र में आप जो रिलेशनशिप्स बनाएंगे, जो करियर बनाएंगे, जो माइंडसेट बनाएंगे, वही जिंदगी भर आपके साथ रहेगा। आज जरूरी नहीं है कि ऐसा सबके साथ ही हो। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिन्हें अपनी थर्टीज फोर्टीज में सक्सेस मिलती है, लेकिन अगर आप वो सक्सेस अपनी ट्वेंटीज में ही हासिल कर लो तो आपके पास खुद को और बेहतर करने के लिए ज्यादा समय बचेगा। इसलिए मैं ये वीडियो आप सभी के लिए लेकर आया हूँ, जिसमें आपको पांच ऐसी बातें बताऊंगा जो हर इंसान को अपनी ट्वेंटीज में पता होनी चाहिए, और अगर कोई भी इन पांच एडवाइस को फॉलो कर लेता है तो वो जिंदगी में दूसरों से बहुत आगे निकल सकता है। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। So let's begin. Number five, take care of your health. बीस की उम्र में ज्यादातर लोग जो सबसे बड़ी गलती करते हैं वो ये है कि लोग अपनी सेहत का ध्यान नहीं रखते। जो मिल गया खा लिया, ना कोई एक्सरसाइज ना कोई स्पोर्ट्स, पड़े हुए हैं, शरीर को बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करना चाहते। ये सब तब तो उतना खराब नहीं लगता, लेकिन जब आप बड़े होंगे, जब आप अपनी फिफ्टी एज में पहुंचेंगे, तब आपको रिग्रेट होगा, क्योंकि बीस की उम्र में तो शरीर मजबूत होता है, कुछ भी खाओ चाहे कितना भी अनहेल्दी खाना हो वो सब पच जाता है, इम्यूनिटी भी मजबूत होती है तो कोई भी बीमारी नहीं होती। लेकिन जब पचास की उम्र आती है तब उस जंक फूड का असली असर दिखाई पड़ता है। तब लगता है कि यार उस टाइम अच्छा खाना खाया होता, अगर तब एक्सरसाइज की होती, स्पोर्ट्स खेला होता तो आज हड्डियां मजबूत होती, आज इतनी हेल्थ प्रॉब्लम से ना जूझना पड़ता। और आपके साथ ऐसा ना हो इसलिए अभी से अपनी हेल्थ का ध्यान रखें, अच्छा खाएं, लिमिट में खाएं और रेगुलर एक्सरसाइज करें। याद रखें, जिंदगी में सिर्फ दो तरह के पेन होते हैं, एक हार्ड वर्क और डिसिप्लिन का पेन जो हमें मजबूत बनाता है, जिसकी मदद से हम जिंदगी में कुछ बन पाते हैं, और दूसरा पेन रिग्रेट यानी पछतावे का दुख। जब आप मेहनत नहीं करते और जिंदगी में कुछ हासिल नहीं कर पाते तो बस पछतावा ही रह जाता है, और इस पछताव का दर्द इंसान को जिंदगी भर परेशान करता है। इसलिए आज से ही डिसाइड कर लें कि आपको कौन सा पेन चाहिए, एक्सरसाइज का पेन चाहिए या फिर एक्सरसाइज ना करने का रिग्रेट और रिग्रेट का पेन चाहिए। Number four, try lots of different thing. जब हम अपनी ट्वेंटीज में होते हैं तो हमें उतनी क्लैरिटी नहीं होती, हम कंफ्यूज्ड होते हैं, ना तो हमें करियर की कोई समझ होती है और ना ही रिलेशनशिप्स की। और जब हम किसी से कोई करियर एडवाइस मांगते हैं तो ये दो तीन तरह के जवाब ही मिलते हैं। पहला ये कि अपना पैशन फॉलो करो, जो पसंद है वो करो। दूसरा ये कि जिस काम में ऑलरेडी अच्छे हो उसमें करियर बना लो। और तीसरा और सबसे कॉमन, जो सब कर रहे हैं वही करो, यानी डॉक्टर बन जाओ, इंजीनियर बन जाओ या फिर सरकारी नौकरी कर लो। अब मैं किसी बात को सही या गलत नहीं कहूंगा, पर मेरा पर्सनल एडवाइस यही रहेगा कि आप अलग अलग चीजें ट्राई करें। जितनी ज्यादा चीजें ट्राई कर सकते हो उतनी ज्यादा चीजें ट्राई करो, क्योंकि अभी आपके पास टाइम है, लेकिन जब आप अपने फोर्टी फिफ्टी में होंगे तो ना तो आपके पास इतना टाइम होगा और ना ही एनर्जी होगी। इसलिए अभी जितनी भी चीजों के साथ एक्सपेरिमेंट कर सकते हो कर लो। कम से कम जब आप बूढ़े हो जाओ तो आप कोई रिग्रेट तो नहीं रहेगा कि काश उस टाइम मैंने ये कर लिया होता तो आज कहीं और होता।
क्योंकि ये रिग्रेट बाद में बहुत बड़ा चुभता है। इसलिए अलग अलग चीजों में हाथ आजमाएं, क्योंकि पैशन इतनी आसानी से नहीं मिलता। पैशन ढूंढने के लिए बहुत सी चीजें ट्राई करनी पड़ती हैं। और हाँ, एक और चीज जो आपको ट्राई करनी ही चाहिए अगर आप अपनी ट्वेंटीज में हो, और वो है सुख में सुमिरन, यानी बुढ़ापे में नहीं जवानी में भक्ति। लोग दुखी होते हैं और जब थोड़ी एज हो जाती है और दबाव लगना शुरू हो जाता है तब मंदिर जाते हैं, लेकिन आपको अभी से ही थोड़ा थोड़ा भगवान की भक्ति में लीन हो जाना है। थोड़ा टाइम जरूर निकालना for God worship. Number three, learning is more important than money. दुनिया के अस्सी परसेंट परिवारों में फाइनेंशियल कंडीशन कुछ खास नहीं होती, इसलिए उस परिवार में पैदा होने वाले बच्चे शुरू से ही पैसा कमाने का सोचते हैं। उन्हें लगता है कि एक बार पैसा आ गया तो सब अच्छा हो जाएगा, और कम उम्र से ही पैसा कमाना बहुत अच्छी बात है। आप अपने माँ बाप को फाइनेंशियली सपोर्ट कर सकते हैं और कम उम्र में ही फाइनेंशियल फ्रीडम को अचीव कर सकते हैं, जिससे आपकी आने वाली जिंदगी बेहतर हो जाएगी। लेकिन यंग एज में अगर पैसे से भी ज्यादा जरूरी कोई चीज है तो वो है लर्निंग, यानी सीखना और सीखते रहना। सीखना क्या है? कोई भी ऐसी चीज जो आपको जिंदगी में काम आए या जो आपको एक कैपेबल इंसान बनाए। लोगों से बात करना सीखो, भावनाओं पर काबू करना सीखो, दोस्त बनाना सीखो, सही गलत की पहचान करना सीखो, लड़ना सीखो, अलग अलग चीजों की नॉलेज लो। क्योंकि अगर आपके पास सही तरह की नॉलेज और स्किल सेट होगा तो पैसा तो आप आसानी से बना ही लोगे, लेकिन ये स्किल्स और नॉलेज आपको जिंदगी भर काम आएगी। आप एक समझदार और काबिल इंसान भी बन पाओगे जिसे दुनियादारी का हर दाव पैंच पता होगा। Number two, time never comes back. एक बात जो मुझे लगता है कि बीस साल की उम्र के लोगों को अपने दिमाग में बैठा लेनी चाहिए वो ये है कि समय कभी वापस नहीं आता। जो समय आपके हाथ से निकल चुका है, जो गलतियां आपसे हो चुकी हैं, उनका तो अब कुछ नहीं किया जा सकता। लेकिन अगर आपके पास जो समय है आप उसको भी फालतू चीजों में बर्बाद कर दोगे तो आगे चलकर बहुत पछतावा होगा, क्योंकि तब आपके पास समय नहीं होगा कि आप अपनी पास्ट की गलतियों को सुधार पाएं। इसलिए अगर आप भी यंग एज में हैं तो हर दिन सोने से पहले खुद से एक सवाल जरूर करना है कि क्या मैंने आज अपने टाइम का बेस्ट यूज किया है? अगर नहीं किया तो कल मैं किस तरह से अपने टाइम का बेस्ट यूज कर सकता हूं? सिर्फ ये एक सवाल आपकी पूरी जिंदगी बदल सकता है। Number one, failure is the part of success. अभी कुछ दिनों पहले ही मैंने ये खबर पढ़ी कि आई I T Mumbai में एक बी टेक के स्टूडेंट ने हॉस्टल के एट्थ फ्लोर से कूदकर अपनी जान दे दी और स्टूडेंट्स के सुसाइड की ऐसी खबर लगातार आया करती हैं। पंद्रह से चौबीस साल की उम्र के लोगों में मौत का तीसरा सबसे बड़ा कारण है सुसाइड। इसलिए जो सबसे बड़ी एडवाइस बीस से पच्चीस साल के लोगों को देना चाहता हूं वो ये है कि कभी भी फेलियर से निराश मत होना, क्योंकि शुरुआत में हर कोई असफल होता है यार। जब एक छोटा बच्चा चलने की कोशिश करता है तो कई बार वो गिरता है, लेकिन गिरते गिरते ही सही एक दिन वो चलना जरूर सीख जाता है। उसी तरह जब आप कुछ हासिल करने की कोशिश करेंगे तो शुरुआत में काफी बार हार का मुंह देखना पड़ेगा, लेकिन धीरे धीरे कोशिश करते रहने से एक दिन आप सफल जरूर होंगे। इसलिए जो भी करें, पढ़ाई, नौकरी, बिजनेस, फेलियर से निराश होकर कभी गलत कदम मत उठाना। याद रखें, जितने भी लोग सक्सेसफुल हैं वो कभी ना कभी फेल जरूर हुए थे, लेकिन उन्होंने गिव अप नहीं किया और कोशिश करते रहे। इसलिए अगर आप अपनी ट्वेंटीज में हैं तो बस हरिवंश राय बच्चन जी की एक कही हुई बात याद रखना, नन्ही चींटी जब दाना लेकर चलती है, चढ़ती दीवारों पर सौ बार फिसलती है।
मन का विश्वास रगों में साहस भरता है, चढ़कर गिरना गिरकर चढ़ना ना अखरता है। आखिर उसकी मेहनत बेकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। तो अगर आपको मेरी एडवाइस काम की लगी हो तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें ताकि वो भी इन बातों को जानकर समझकर अपनी जिंदगी को सुधार सकें। कोई क्वेश्चन या सजेशन है तो कमेंट करके बताएं और ऐसी गजब की वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल Fitness Secret को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलें। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए take care, love you all and all the best.